तो आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ सूजी और मुर्मुरे से बनी हुई एक टेस्टी रेसिपी अगर आप सुबह की भागदोर में नाष्टा बनाने के लिए कम समय देना चाहते हैं तो इस नाष्टे को ज़रूर ट्राइ कर सकते हैं तो चलिए हम आज की रेसिपी को स्टार्ट करते हैं यहाँ पर एक मिक्सिंग बॉल ले और अब मैं उसमें डाल रही हूँ आदा कप सुजी अब मैं इसमें डाल रही हूँ आदा कप दही दही जो है वो खट्टा नहीं होना चाहिए अब इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डा आइते हैं हमारा मिक्षर जो है वो तयार हो चुका है अब मैं इसे 5 मिनिट के लिए साइड में रख रही हूँ... अब यहाँ पर दूसरे मिक्सिंग बॉल में एक कप मुर्मुरा ले लीजिए और आप मैं इसमें एक कप पानी डाल रही हो और इसे हम अच्छे से पानी के साथ मिक्स कर लेंगे ताकि हमारा मुर्मुरा जो है वह थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए दो मिनिट के बाद अब मैं इसमें से एक्स्ट्रा पानी को स्क्वीज कर रही हूँ और अब मैं इसे मिक्सी के बरतन में डाल रही हूँ साथ ही में इसमें सूजी और दही वाला मिक्षर भी डाल दीजिए और अब हम इसे थोड़ा सा पानी डाल कर फाइन पीस लेंगे अब इसे मिक्सी के बरतन में से मिक्सिंग बॉल में निकाल लीजिए अब मैं इसमें डाल रही हूँ बारी कटा हुआ करी पत्ता बारी कटा हुआ धनिया पत्ता बारी कटा हुआ गाजर बारी कटा हुआ प्याज बारी कटी हुए हरी मिर्च स्वाद अनुसार नमक अब इसे धीरे-धीरे करकर अच्छे से म स्मूद बैटर हमें बनाना है हमारा बैटर जो है वह अब तैयार हो चुका है इस बैटर से आप जब भी कोई रेसिपी बनाएंगे उसके पहले इसमें एक चमच फ्रूट सॉल्ट दाल दीजिए आप इस फ्रूट सॉल्ट के ऊपर में थोड़ा सा पानी डाल रही हूँ और इसे मैं बैटर के साथ अच्छे से मिला रही हूँ ताकि फ्रूट सॉल्ट जो है वह अच्छे से अक्टिवेट हो जाए आप देख सकते हैं हमारा बैटर जो है वह अच्छे से स्मूध हो चुका है अब मैं इससे अपम बना रही हूँ मैंने अच्छे से सब में बैटर जो तो हमारे अपम जो है वह तयार हो चुके है आप देख सकते हैं यह खाने में भी बहुत हिल्दी और टेस्टी लगते हैं आप इसे अपने ब्रेक्पास टाइम पर या फिर शाम की ताइम पर चाय के साथ जरूर से कर सकते हैं आज की रेसिपी आपको कैसी लगी प्लीज आपने कॉमेंट सेक्चन में जरूर बताइए और अगर आपको रेसिपी पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करना ना भूले और अगर आप जुबेदा कीचिन चानल को पहली बार विजिट कर रहे हैं तो जुबेदा